विलियम हर्शल ने ये पता किया था कि सूर्य और उसके ग्रहम मिल्की वे में घूम रहे हैं और उनके बेटे जॉन का क्या हुआ? बड़ा होकर वो एक महान वैग्यानिक बना अपने पिता के साथ उसने बच्पन में स्पेस को जितना देखा था उसकी बड़ालत उसने आकाश कंगाओं का वो कैटलॉग बनाया जो हम आज भी इस्तमाल करते हैं जब विलियम की सेहत गरने लगी तो जॉन उनके साथ पूरी पूरी रात टेलेसकोप से तारे देखने में उनकी मदद करते थे और जब उनके पिता की मौत हुई तो जॉन ने उनकी कबर पर ये लिखवाया जिन्होंने स्वर्ग की दीवारों को तोड़ दिया जॉन को अक्सर अपने पिता के साथ बिताई गर्मियों की वो राते याद आती थी शायद इसलिए उन्होंने गुसरे वक्त को सहिशने का तरीका निकाला जॉन हर्शिल एक नए तरह के टाइम ट्रैविल की शुरुआत करने वालों में से एक थे जिसमें लाइट और यादों को कैद किया जाता है उन्होंने इसके लिए एक शब्द भी दिया था फोटोग्रफी अगर देखा जाए तो फोटोग्रफी का मत्द भी है वक्त में पीछे जाए ये इनसान हमें सदियों से ऐसे ही देख रहा है लाइट ने इसे सहेज का रखा है अगर लाइट ने जाएट रहा है